पुलिस से अपराधियों को खौफ में आ जाना चाहिए, लेकिन जब वर्दी वाले ही अपराधियों के साथ जन्मदिन मनाने लगे तो क्या कहा जा सकता है। मामला है देवास की कुछ पुलिसकर्मियों के वीडियो वायरल होने का, जिसमें एक अपराधी के जन्मदिन पर उसके साथ जश्न मनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। यही नहीं, जानकारी अनुसार उक्त असामाजिक तत्व जन्मदिन का जश्न भी पुलिस के राइफल से केक काट कर मनाता हुआ दिखाई दे रहा है। गौरतलब है कि पूर्व में पंकज कुमावत नामक एक पुलिसकर्मी पर इस संबंध में गाज गिर चुकी है। बाद में वीडियो वायरल होते ही पुलिस अधीक्षक डॉक्टर शिवदयाल सिंह ने 3 और पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया है, जिसमें आरक्षक सुनील राजौरिया, पुलिस लाइन कार्यवाहक प्रधान आरक्षक अरुण और साजन थाना सिविल लाइन पर पदस्थ हैं शामिल है। इनमें से एक आरक्षक पुलिस अधिकारी का गनमैन बताया जा रहा है। साथ ही एक प्रधान आरक्षक महिला थाना देवास में चालक है और आरक्षक सिविल लाइन थाने पर कोर्ट मुंशी का कार्य करता है। देखना तो यह होगा कि जब पुलिस का निचला स्तर कुख्यात लोगों से इतने मधुर संबंधों के साथ जुड़ा होता है तो उच्च स्तर का क्या हालात होगा। हालांकि उक्त वीडियो में नीमच के एक टीआई के होने की भी सुर्खियां हैं। बता दें, वीडियो में एक व्यक्ति जिसका नाम बाबू बताया जा रहा है वह किसी गंभीर मामले में जेल में बंद है, लेकिन वीडियो बाद में वायरल हुआ है, जिसके बाद मामला भोपाल PHQ तक जा पहुंचा है। फिलहाल यह जांच का विषय होना चाहिए कि कहीं उक्त पुलिसकर्मियों ने कुख्यात व्यक्ति के संरक्षण के लिए तो किसी अपराध पर पर्दा नहीं डाला है या फिर किसी अपराध को खुद ही अंजाम दे आए हों। KNN news के लिए देवास से नागेंद्र सिंह राजपूत की रिपोर्ट।